और ये वीडियो में हम लोग Zomato का जो शेयर प्राइस है, Zomato Company का जो स्टॉक है, जो शेयर है, उसमें आपको निवेश करना चाहिए ही क्या या नहीं, या लॉन्ग टर्म में आपको कितना साल तक ये स्टॉक में अगर निवेश रहेंगे तो आपको कितना बढ़िया रिटर्न मिल सकता है, हम लोग पूरा टेक्निकल स्क्रीन पर देखेंगे। तो मेरे साथ बने रहिए, वीडियो के एंड तक देखिए। Zomato के, Zomato में अगर ऑलरेडी आप इन्वेस्टमेंट कर चुके हो तब भी आपको ये बेनिफिट मिल जाएगा वीडियो देखने के बाद। अगर आप सोच रहे हैं कि Zomato में इन्वेस्टमेंट करने के लिए नए नए, तो भी आपको ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए वीडियो को एंड तक देख लेते हैं। तो ये स्क्रीन पर आपको मैं दिखा रहा हूँ जो करेंट प्राइस है Zomato share का, वो है एट्टी एट रुपीज़ एट्टी पैसा। मतलब एट्टी एट रुपीज़ का एक शेयर आपको बहुत ही सस्ते दाम पे मिल रहा है। देखिए फ्रेंड, आपको ऐसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है जो स्टॉक्स फेमस नहीं है। जैसे बहुत फेमस स्टॉक्स है S B I, H D F C, Reliance, ये सारे के सारे स्टॉक्स आपको ऑलरेडी फेमस है एंड ऑलरेडी रिटर्न जितना दे चुका है वो काफ़ी है। अभी नए तरीके से आपको अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो बहुत ही ज़्यादा आपको अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना होगा। तो इसलिए आपको एक जो फेमस स्टॉक नहीं है, नॉन फेमस स्टॉक ढूंढना है एंड इसमें आपको लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट बने रहना है। तो Zomato का देखिए जो फूड इंडस्ट्रीज, फूड डिलीवरी का बिजनेस है तो काफ़ी उम्दा बिजनेस है। और स्विगी और Zomato है market leader in Indian food delivery segment में। तो इसका जो ऐप है और भी ज़्यादा इसका बिजनेस बढ़ेगा। और आपको अगर पता है तो अभी Zomato देखिए रिफंड एकदम बंद कर दिया, इन्होंने डिलीवरी चार्जेस भी स्टार्ट कर दिया। इसका जो बिजनेस मॉडल है काफ़ी अच्छा, यहाँ पे बिजनेस मॉडल भी इन्होंने रिनोवेट किया है, बिजनेस मॉडल को चेंज किया है। तो इसका जो Zomato का जो शेयर प्राइस में उछाल हम लोग की बहुत ही जल्दी देखने वाला है। एंड लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक क्यों इतना अच्छा है, मैं आपको थोड़ा हिस्ट्री दिखाना चाहता हूँ। ये स्टॉक्स आपको बहुत ही डिस्काउंट प्राइस पर मिल रहा है। इस स्टॉक का प्राइस एक्चुअली जो होना था टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास होना था, बट मार्केट इतना वोलेटिलिटी है, आपको ये स्टॉक्स अभी एट्टी एट रुपीज़ में मिल रहा है। आप देख सकते हो लास्ट दिन में भी ये स्टॉक्स फाइव रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसा गिर के एट्टी एट रुपीज़ पर क्लोज हुआ। अगर आपको मैं फाइव डेज़ का रिटर्न दिखाऊं, आप देखिए फाइव डेज़ में ये स्टॉक्स भी ऐसे ही आपको लॉस दिया, फाइव पॉइंट सिक्सटी पैसा का लॉस दिया। तो लगातार यहाँ पे लॉस जारी है, मतलब आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट इस स्टॉक्स में आपको मिल रहा है। तो कोई स्टॉक्स अगर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में आपको मिल रहा है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा जो पॉपुलर स्टॉक्स नहीं है बट पॉपुलर बन सकता है इन फ्यूचर, उसी स्टॉक में आप निवेश करें। इस स्टॉक का अगर आपको मैं डेटा दिखाऊं, दे-, देखिए इसका जो 52 वीक हाई गया था स्टॉक का, ये गया था वन सिक्सटी नाइन रुपीज़। यहाँ पे आप देख सकते हो वन सिक्सटी नाइन रुपीज़ इसका 52 वीक्स हाई गया था एंड इसका 52 वीक लो है एट्टी फोर रुपीज़। मतलब आपको अभी इसका सबसे जो लो प्राइस है उसके आसपास आपको खरीदने के लिए मौका मिल रहा है। तो इसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे ये तो बाउंस बैक करके वन फिफ्टी रुपीज़ तक जाएगा ही जाएगा, ऊपर से आपको मल्टीबैगर रिटर्न भी दे सकता है। स्टॉक ख़राब बिल्कुल नहीं है, इसका आप देख सकते हो मार्केट कैपिटल है सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा है। एंड कंपनी का अगर हम लोग देखें जो पी रेशियो है एंड जो कंपनी नया नया अभी लिस्टिंग हुआ है मार्केट में, तो इसके चलते मैं बताऊंगा कि ये स्टॉक लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। बट एक चीज़ ज़रूरी है, आपको बहुत ही पेशेंसली इसको वेट, वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप पैनिक में कोई स्टॉक बेच दे, ठीक है। देखिए राकेश झुनझुनवाला जो जब, अ, टाइटन में इन्वेस्ट किया था उसका स्टॉक का प्राइस था तीन रुपया, तब टाइटन इतना फेमस नहीं था। इसी दौरान मैं आपको ये बोलना चाहूँगा जोमेटो भी अभी भी फेमस नहीं है, अभी भी आप खरीद सकते हो। एक दिन ऐसा आएगा जोमेटो को प्राइस भी सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि इसका जो बिजनेस है होम डिलीवरी का, फूड डिलीवरी का, मुझे लगता है कि ये जो बिजनेस है बुलिश है इन फ्यूचर। तो जोमेटो का प्राइस एट्टी एट रुपीज़ अभी चल रहा है, फ्यूचर में कितना जा सकता है, एट हंड्रेड जा सकता है, वन थाउजेंड भी जा सकता है। लॉन्ग टर्म में इतना बढ़िया स्टॉक्स आपको लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर उठाना चाहिए। आप अगर इन्वेस्टेड हो एंड लॉस में है ऑलरेडी तो भी आपको होल्ड करना चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक्स बाउंस बैक करने वाला है जैसे ही मार्केट अप होगा। जैसे अभी देखिए मार्केट का ओवरऑल जो डाउन ग्रोथ अभी चल रहा है, जो डाउन वर्ड्स में जो मार्केट जा रहा है, उसके चलते हर कोई स्टॉक में काफ़ी अच्छा अभी हम लोग को नेगेटिव देखने के लिए मिला है, ठीक है। सिर्फ जोमेटो नहीं है, जोमेटो जब से लिस्टिंग हुआ तब से सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा हो रहा है। अभी आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में ये स्टॉक्स मिल रहा है। जोमेटो का और भी काफ़ी अच्छा बिजनेस है साइड वाइज, बट मेन जो बिजनेस है होम डिलीवरी का, मैं काफ़ी बुलिश हूँ। एंड मैं जो नए नए Investors हैं मैं बता, मैं बताना चाहूँगा कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एक साथ नहीं, एवरेज आउट करके कीजिए, छोटा-छोटा करके कीजिए, बट आपको लॉन्ग टर्म होल्ड करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपने ऑलरेडी होल्ड कर चुके हो, कर रहे हो तो बहुत ही बढ़िया, इसको तीन चार साल के बाद छोड़ दीजिए। तीन चार साल के बाद आप देखिए आपका जो पैसा है आपको कहीं गुना ज़्यादा अच्छा रिटर्न इस स्टॉक से मिल सकता है, ठीक है। कोई भी क्वेरी है, सजेशन है, आपके पास ये स्टॉक्स है कि नहीं, आपको लेना चाहिए कि नहीं, कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। हम लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर हम लोग रिप्लाई करेंगे। Thanks for watching this video. मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ इन नेक्स्ट वीडियो में।